घिन आती है सुशील जी, घिन आती है, क्योंकि आप समझते नहीं है कि मजदूर भरी दोपहर में सूरज की तपिश में अपने आप को क्यों जलाता है, पता है? क्योंकि जब वो जलता है तब उसके घर में रोशनी आती है। सुशील जी, वो डायलॉग याद है ना कि तेरा क्या होगा रे कालिया, तो ये अब मैं कहता हूं तेरा क्या होगा रे सुशील, तेरा क्या होगा। कि Bihar से बाहर के मजदूरों को लाने का Bihar के पास कोई साधन नहीं है, तेरे साधन से आएंगे लोग। अब तू रोक लेगा? रजिस्ट्री करवा लिया है Bihar का, केवाला किया है तू, हैं? भले तेरी कुंडली निकाली जाएगी कि तू आया कहां से, तू कैसे अपने आप को बिहारी कहता है बे, तू कैसे बिहारी हो गया? तू साजिश रच रहा है कि हकदार बदल जाते हैं, किरदार बदल जाते हैं। ये दुनिया है साहब, अगर ये मन्नतें पूरी ना हो ना तो यहां भगवान भी बदल जाते हैं। क्या होगा आपका? क्या सपने देख रहे हैं आप फिर से चुनाव में? अरे हिम्मत है ना तो चुनाव लड़िए, इस बार लड़िए चुनाव अगर हिम्मत है तो। मत आइए पिछले दरवाजे से। Bihar के सारे मजदूर जो देश में रहते हैं, आज तुमको उनके तरफ से तुमको श्रद्धांजलि देता हूं। कायर, बुजदिल। अभी सामने में अगर तुम होते ना सुशील, एक दिन बुलाओ ना, आओ ना सामने, तुझको तेरी औकात ना पता कर दूं तो मेरा नाम भी फूल सिंह नहीं। आप सभी को फूल सिंह का नमस्कार, प्रणाम। आज मजदूर दिवस है। मजदूर दिवस की बधाई दूं अपने मजदूरों को, या सुशील मोदी को श्रद्धांजलि दूं, ये समझ में नहीं आता कि जो साहस का पेड़ उगा सकता है, मर मिटने की आस जगा सकता है, सच्चे अर्थों में वही बिहारी मजदूर है जो देश के किसी भी हिस्से में जाके पानी में आग लगा सकता है। सुशील जी, मोदी तो टाइटल मैंने पहले ही हटा दिया आपका, क्योंकि वो टाइटल लगाना ही नहीं चाहिए आपको। वो पवित्र टाइटल है, मैं कई बार कह चुका हूं आपको। अरे भूख रोती है तिल मिलाती है सुशील जी, आइए झोपड़पट्टी में दिखलाता हूं कि भूख रोती है तिल मिलाती है, सूखे होठों को ये जलाती है, अपनी बेचैनी के सभी किस्से झांक कर आंखों से ये दिखलाती है, और भूख रोती है तिल मिलाती है।
आपने भूख देखा ही नहीं। सालों से सरकार के पैसे खा रहे हैं, डकार रहे हैं और अपने पार्टी के पैसे भी खा रहे हैं। लेकिन याद रखिएगा कि हकदार बदल जाते हैं, किरदार बदल जाते हैं। ये दुनिया है साहब, अगर ये मन्नतें पूरी ना हो ना तो यहां भगवान भी बदल जाते हैं। क्या होगा आपका? क्या सपने देख रहे हैं आप फिर से चुनाव में? अरे हिम्मत है ना तो चुनाव लड़िए, इस बार लड़िए चुनाव अगर हिम्मत है तो। मत आइए पिछले दरवाजे से, इस बार लड़िए, आपको आपकी औकात पता चलेगी। मैं आ रहा हूं, सारे लोग आज से रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया। आपने कहा ना कि आपके पास सुविधा नहीं है, जो मजदूर बाहर काम करते हैं ना, उनको इतनी औकात है अपने घर अपने पैसे खर्च करके जा सकते हैं। आ रहा हूं सबको लेके। घिन आती है सुशील जी, घिन आती है, क्योंकि आप समझते नहीं है कि मजदूर भरी दोपहर में सूरज की तपिश में अपने आप को क्यों जलाता है पता है? क्योंकि जब वो जलता है तब उसके घर में रोशनी आती है। आप तो धूप में जलते कहां हो, चारों तरफ एसी बैठ के। सुशील जी, वो डायलॉग याद है ना कि तेरा क्या होगा रे कालिया, तो ये अब मैं कहता हूं तेरा क्या होगा रे सुशील, तेरा क्या होगा इस चुनाव में। और मुझे तो लगता है कि कोई साजिश कर रहे हो आप, हमारे पंत प्रधान को बदनाम करने की कोई साजिश कर रहे हो। हाथ उठा के आपने कह दिया कि Bihar सरकार के पास साधन नहीं है। किस चीज के साधन है आपके पास, जरा मुझे बता दीजिए। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताइए कि Bihar सरकार के पास सिर्फ ये साधन है, कुछ संभलता नहीं है, न बाढ़, न चमकी बुखार, न बेरोजगारी। ये कोटा से वो आप उनको जो नहीं ला रहे हैं ना, इसके पीछे क्या कारण है ये फूल सिंह जैसे लोगों को पता है कि इसके पीछे क्या कारण है। कब तक भागोगे? इस बार तो भाग भी नहीं पाओगे। मैं कहता हूं ना कि आज मजदूर दिवस पर उन गरीब मजदूर, वो भूखे मजदूरों को मैं बधाई दूं या तुझको श्रद्धांजलि दूं कि तेरे जैसे नेताओं के कारण ही आज Bihar के सारे मजदूर सब मिलके 30 साल में हमारे उस Bihar को बर्बाद कर दिया, उस Bihar को बर्बाद कर दिया जिस Bihar ने इस देश को बहुत कुछ दिया।
अब वो गया जमाना। कहते हैं ना कि जब जगे तभी सवेरा, जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है। वही विवेक तेरा मर गया जो तूने ये कह दिया कि Bihar से बाहर के मजदूरों को लाने का Bihar के पास कोई साधन नहीं है। तेरे साधन से आएँगे लोग, अब तू रोक लेगा? रजिस्ट्री करवा लिया है Bihar का, केवाला किया है तू, है? भले तेरी कुंडली निकाली जाएगी कि तू आया कहां से, तू कैसे अपने आप को बिहारी कहता है बे? तू कैसे बिहारी हो गया? तू साजिश रच रहा है। मुझे तो लगता है कि तू कुछ लोगों के साथ मिलके हमारे पंत प्रधान को बदनाम करने की साजिश रच रहा है। जब ये मजदूर को तकलीफ होती है ना तो तेरे ही कारण उस युग पुरुष को भी सुनना पड़ता है। मुझे तो इसमें साजिश की बू आती है सुशील, मुझे तो साजिश की बू आती है। याद रखना, तेरे कोई भी साजिश को कामयाब नहीं होने देंगे। हर साजिश नाकाम होगी तुम्हारी, क्योंकि वो एक सच्चा देशभक्त है जिसका नाम नरेंद्र भाई मोदी है। तेरे जैसा घिनौना काम नहीं करता है वो। तूने लूट लिया Bihar को, बर्बाद कर दिया Bihar को, और पार्टी को भी बर्बाद कर दिया। देखते हैं इस बार हो जाएगा दो दो हाथ। मैंने बोला ना, Lockdown टूटने दे, मजदूर सब अब यहां से निकलने की तैयारी में लग गए हैं। जो भारत सरकार का निर्देश आया है राज्य सरकार को, अब मजदूर सब को लग रहा है कि अब मैं अपने गांव जाऊंगा। और पता है, वो सबसे पहले अपने गांव नहीं जाएंगे पटना आने के बाद, वो हमारे साथ तुम्हारे घर पे आएंगे। एक और Lockdown करूंगा मैं तुम्हारा। ये तो कोरोना ने किया है ना। अब Bihar से बाहर रहने वाले मजदूर, हम जैसे लोग तेरा Lockdown करेंगे और घर से बाहर निकलने नहीं देंगे। रोज पांच सौ हजार मजदूर तुम्हारा घर के चारों तरफ घेर के रहेंगे, तुमको घर से बाहर निकलने नहीं देंगे। कैसे निकलते हो जरा सा हम भी देखते हैं, आते हैं, इंतजार कर। तुमको सच्ची श्रद्धांजलि पूरे Bihar के सारे मजदूर जो देश में रहते हैं, आज तुमको उनके तरफ से तुमको श्रद्धांजलि देता हूं। कायर, बुजदिल। अभी सामने में अगर तुम होते ना सुशील, एक दिन बुलाओ ना, आओ ना सामने, तुझको तेरी औकात ना पता कर दूं तो मेरा नाम भी फूल सिंह नहीं। हम भी एक बिहारी हैं, याद रखना। हम उस धरती में पैदा लिए हैं।
तुमको तो मैं नहीं छोड़ूंगा। मैं जो रोते हुए देखता हूं अपने मजदूर भाइयों को, बिलबिलाते देखता हूं, चीखते और चिल्लाते देखता हूं, तड़पते देखता हूं, वो तड़प है मुझ में, क्योंकि वो मैंने अपनी आंखों के सामने देखा है। सचेत हो जा, आ रहा हूं, आ रहा हूं। कायर।